जीवन की यात्रा में हम अकसर अपने आपको एक भौपू की तरह पाते हैं चुनोतियों और अनिश्चित्ताओं से गुजरते हुए लेकिन प्रत्येक भौपू के अंदर परिवर्तन की संभावना होती है जैसे ही भौपू हमें भी परिवर्तन को स्विकार करना और अपना स्वयम का अपना रूपांतरन करना चाहिए यह हमेशा आसान नहीं होता हमें विकल्प, अनिश्चित्ता या अधिक भयानक महसूस हो सकता है लेकिन उन क्षणों में असहमती के क्षणों में ही हम अपनी ताकत और सहन शीलता को खोचते हैं और जब हम अपनी पंख पहलाते हैं तो हम अपने वास्त्विक आत्मा को स्विकार करने की खुबसूर्ती और स्वतंतरता को महसूस करते हैं तो जो भी अटका हुआ या अनिश्चित महसूस कर रहा है याद रखे आपकी यात्रा अभी शुरू हुई है परिवर्तन को गले लगाएं और अपनी आत्मा को उडान भरने दें